हेलो दोस्तो मैं सोरों मलीक आप से भीका टोपिक स्टेडिय में स्वागत करता हूँ दोस्तों एक बहुत ही अच्छी खुसकबरी की न्यूज मैं लेका हूँ आपके सामने अभी नोटिफिकेशन आ गया ग्रूप D की जोब का और ये 62,000 प्लस वेकेंसी हैं तो इसके बारे मैं भी इस वीडियो में हम करने वाले हैं बात तो जो भी मेरे दोस्त इस वीडियो को पहली बार देख रहा है तो नीचे जो आपको रैडिकल का बटन दिखा दे रहा है उसको दबा करके चैल के साथ में जुड़ जाएं और हो सके तो वीडियो को लाइक शेयर करिएगा शेयर करके इस इनफोर्मेशन को जाद से जाद अपने दोस्तों को बताईएगा क्योंकि इस भरती का बहुत से बच्चे वेट कर रहे थे तो ताकि दूसरों तक भी ये अच्छी खबर पहुँच सके तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं जोस्तों जैसे अभी तक पता चला है नोटिफिकेशन का तो उसमें एज 18 से 31 बताई जा रही है बाकी बात मैं कल वीडियो अपलोड करूँगा इसके बारे में पूरी डिटेल मैं आपको बताऊँगा तो कल की वीडियो को जरूर वेट करिएगा ठीक है तो इसमें अभी जो बता यगा है मैं आपको वो बता देता हूँ इसमें फीज की बात की जाए तो फीज इसमें 500 रुपे रखी गई है जैसे लोको पाइलट मैं आपकी थी अभी लोको पाइलेट की जो वेकेंसी आई है 26,000 पलस तो उसमें भी फीस 500 रुपे थी ठीक है यह इसमें फीस बढ़ा दी गई है तो देखते हैं क्या होता है फीस 500 ही रहती है फिर कम करते हैं यह बाकी एजुकेशन की बात करी जाए तो 10th pass ही इसको भरते हैं पर अब की बार एजुकेशन पर भी कुछ इशु बता रहे हैं कि एजुकेशन में आपकी 10th pass पलस यानि कि with ITI मांग रहे हैं फिर 10th pass ही भर सकते हैं देखो कुछ वेकेंसी तो इसमें ITI वालों की भी होगी पर ITI वाले with ITI भरेंगे या फिर 10th वाले ही भरेंगे इस चीज में अभी shorty नहीं है तो कल तक आपको मैं पूरी detail में बता दूँगा जरूर कल की वीडियो को देखेगा उसमें आपको पूरी detail में आपको बताऊंगा कि क्या-क्या चाहिएगा और क्या-क्या requirement है बाकी यह ओल इंडिया जोब है आप कहीं से भी बिलोंग करते हैं इंडिया में आप इसको भर सकते हैं डेट की बात की जाए तो जब जो अभी तक पता चला है दस दो 2018 से आपके भरने स्टार्ट हो जाएंगे और बारा तीन 2018 तक आपके फोर्म भरे जाएंगे ठीक है तो दोस्तो इस वीडियो में था इतने है अगर आपको वीडियो पसंद आई और यह इन्फोर्मेशन आपको अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को लाइक बटन दबा करके मुझे मोटिवेट करिएगा और इस वीडियो को ज